हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबों का मेरे इस न्यू ब्लॉग में। तो आज हूँ मैं नेतरहाट में और आज मैं देखने जाऊँगी सले हाउस, जो कि बहुत प्राचीन है, अंग्रेज़ों के ज़माने के हैं। तो पहले ये बहुत अच्छा सा, बहुत सुंदर सा हम लोग जंगल देख लेते हैं, क्योंकि झारखंड है जंगलों की शान। झारखंड का मतलब ही है जहाँ पे बहुत सारे वन जंगल हैं। तो ये देखिए, ये है चीड़ के पेड़ जो कि बहुत लंबे लंबे हैं और यहाँ से जो रोशनी पार हो रही है वो बहुत ही अद्भुत, बहुत सुंदर।
देखिए फल है जो सूख के नीचे गिरा हुआ था और बहुत भारी है और खूब कितना खूबसूरत है आप देख सकते हो।
बहुत भारी है। आप इसे पेंट
दीदी आप लोग को ये पाइन ट्री का जंगल घुमाती है चलिए दिखाते हैं। वाह।
इन पेड़ों को देख के तो हम लोग इतने ज़्यादा खुश हो गए कि मतलब समझ में नहीं आ रहा था कि मतलब ले जाएँ यहाँ से इन पेड़ों को अपने घर, ऐसा लग रहा था। मतलब बहुत ही सुंदर हम
देखिए ये है सेले हाउस। कितना अच्छा पार्क बना हुआ है यहाँ पे। और यहाँ की खासियत तो जैसा कि आप देख ही रहे हो कि बड़े बड़े पेड़।
देखिए यहाँ पे कितने प्यारे प्यारे स्टैचू बने हुए हैं। एक मम्मी पापा और बच्चे हैं और सर पे कुछ लेके जा रहे हैं खेत में काम करने के लिए। तो ये पहचान है यहाँ की। इसी तरह आगे भी एक स्टैचू बना हुआ है और पूरा यहाँ पे जो बगान है वो बहुत ही सुंदर है, बहुत अच्छे से सजा के रखा गया है। और ये है सेले हाउस, देखिए, जो कि पूरा लकड़ी से बना हुआ है। तो इसके बारे में मैं कुछ बता दूँ आप लोगों को। ये जो सेले नाम है वो एक फ्रेंच वर्ड है और जिसका अर्थ होता है लकड़ी का, मतलब लकड़ी का घर, क्योंकि ये लकड़ी से बना हुआ है इसीलिए इसे सेले हाउस भी कहा जाता है। और यह झारखंड के लिए एक ऐतिहासिक धरोहर है। इसे अंग्रेज़ों ने बनाया था नेतरहाट को, जैसे कि झारखंड की रानी कहा जाता है। तो यह ये भी हमारे लिए बहुत बड़ी धरोहर है। और इसके बारे में आगे और बता दूँ मैं कि इसे एक अंग्रेज़ थे जिनका नाम था सर एडवर्ड। उन्होंने आज से सौ साल पहले इस सेले हाउस को बनाया था। और यह दो मंजिल है और पूरा आप देखिएगा पूरा लकड़ी से बना हुआ है। जब हम लोग इसके अंदर गए तो ये पूरा ठंडा हो गया था। देखिए पीछे से हम लोग जा रहे थे, फिर हमें वहाँ के जो गार्ड थे उन्होंने कहा कि इधर से रास्ता नहीं है, आगे तरफ से है। तो देखिए सीढ़ियाँ कितनी अच्छी बनी हुई हैं यहाँ पे। और यहाँ की देख रेख के लिए भी यहाँ पे बहुत सारे लोग थे, मैंने उनसे बात की यहाँ पे। और जैसे हम इंटर करते हैं यहाँ पे, आप देखिए पूरा लकड़ी से बना हुआ है और ज़मीन में भी लकड़ी से ही, जैसे आजकल के घर टाइल्स के होते हैं तो यहाँ पे लकड़ी से ही बना हुआ था। और जितने सारे पिक्चर्स थे यहाँ वो सारे लकड़ी से बने हुए थे। तो चलिए फिर आगे देखते हैं। ये हुआ हॉल जहाँ पे चारों तरफ कितना सुंदर सुंदर देखिए पिक्चर लगा हुआ है। और यहाँ पे देखिए जैसे कि शिमला वगैरह में होता है ना, उस तरह यहाँ पे आग जलाते थे।
और घर में ताकि गर्मी रहे क्योंकि बहुत ठंड जगह है ना। और फिर चलिए आगे चलते देखिए ये सीढ़ी है, इससे हम लोग ऊपर जाएँगे। और यहाँ पे बहुत पुरानी पुरानी चीज़ें रखी हुई थी, वो सभी मैं आपको दिखाऊँगी यहाँ पे। और Mayan यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा खुश था, बहुत ज़्यादा। वो सारे कमरों में इधर उधर भाग रहा था। और देखिए लकड़ी से कितना सुंदर सुंदर बनाया गया है यहाँ पे। देखिए छोटे छोटे बच्चे की फ़ोटोज़ बनी हुई है यहाँ पे, बहुत सुंदर लग रहा था सही में। तो चलिए अभी हम लोग दूसरे कमरे में चलते हैं। और सेम यहाँ पे इसी तरह आग जलाने का व्यवस्था है यहाँ पे देखिए। और चारों तरफ़ उसी तरह फ़ोटो लगे हुए हैं और कांच के खिड़की है यहाँ पे देख सकते हो आप। सच में कितने लकी थे वो लोग जो यहाँ रहते थे। बहुत ही अद्भुत था मतलब यहाँ की महारानी या जो रहती होंगी वो कितनी खुशनसीब होंगी। यही मैं सोच रही थी, वाह इतना सुंदर घर में उन्हें रहने का मौका मिला है। तो चलिए फिर हम लोग आगे चलते हैं और क्या-क्या है यहाँ पे देखते हैं। तो ये है सीढ़ियाँ और सीढ़ियों में भी पूरा लकड़ी से काम किया गया है। तो चलिए फिर हम लोग आगे चलते हैं। तो देखिए हम लोग ऊपर पहुँच गए हैं और यहाँ पे कुछ कुछ कमरों में जाना वर्जित है, तो वो पहले से ही लॉक कर दिया गया है वहाँ पे। और ये देखिए दूसरा कमरा ऊपर में, और सेम यहाँ पे भी उसी तरह देखिए कितना सुंदर सुंदर फ़ोटोज़ लगे हुए हैं यहाँ पे। और पेंट भी बहुत अच्छा किया गया था यहाँ पे। और यहाँ की खिड़कियाँ देखिए कितनी बड़ी बड़ी हैं। और यहाँ से बालकनी भी था जहाँ पे जाना मना था, पहले ही वो सब लॉक करके रखे थे वो। और ऊपर ये देखिए छत जो है वो भी लकड़ी से कितना अच्छा बनाया गया था, जैसे पुरानी हवेलियाँ होती है ना उस तरह सी। फ़ैन भी थे। और चलिए फिर आगे देखते हैं और क्या क्या है यहाँ पे। देखिए इस घर में बहुत कुछ चीज़ें रखी थी पुराने ज़माने की, जैसे कि सिलबट्टे हुए और देखिए छोटे बड़े इस टाइप के थे और बहुत कुछ था। जैसे बच्चों की गाड़ियाँ यहाँ पे हैं, छोटे बच्चे चलाते हैं ना वो वैसी, इसको जाता बोलते हैं, इसमें दाल वगैरह पीसा जाता है। ये ओखली है, इसमें धान कूटते थे। और भी बहुत देखिए बेलना, चौकी, चूल्हा, ये गांव का चूल्हा है, हमारे गांव में भी इस तरह के चूल्हे होते थे। बहुत अच्छा लगा ये सब देख के। और देखिए चटाई यहाँ पे है, वाह, पंखा है, झाड़ू है। गांव के झाड़ू ऐसे ही होते हैं, हमारे गांव में भी झाड़ू इसी तरह बनाए जाते हैं, वो भी हाथ से बनाए जाते हैं गांव में झाड़ू। देखिए ये लकड़ी से कुछ बना हुआ है जो कि बहुत अच्छा है।
देखिए दूसरे कमरे में आते हैं और यहाँ पे भी सेम उसी तरह देखिए कितने सारे फ़ोटोज़ लगे हुए हैं जो कि सारे लकड़ी के हैं। और गाँव में जैसे पुरानी चीज़ें होती है ना, ये देखिए टोकरी है। हमारे गाँव में भी सेम ऐसी टोकरियाँ होती है जिससे लोग धान लेके आते हैं। देखिए ये ओखली है जो थोड़ा सा पुराना, बहुत ज़्यादा पुराना हो गया है। यहाँ पे वो सारी चीज़ें रखी हुई हैं जो उस टाइम यूज़ की जाती थी जब अंग्रेज़ यहाँ रहते थे। और इसको कितने अच्छे से धरोहर के रूप में रखा गया है कि देखिए पुराने लोग जो यहाँ रहते थे वो इसे यूज़ किया करते थे। और आने वाली पीढ़ियों के लिए भी कितने अच्छे से सजो के रखा गया है ताकि वो भी देख सके कि हमारे पूर्वज कैसे थे। तो चलिए देखते हैं इस कमरे में क्या क्या रखा गया है। देखिए यहाँ पे गोंग रखा गया है जिससे हम जैसे छाता की तरह पहले यूज़ किया जाता था। और तीर धनुष है। आ, ये मिट्टी काटने वाला एक है जिसका नाम मुझे नहीं पता। और ये देखिए पुराने लोग चप्पल इस तरह पहना करते थे। हाँ ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इससे हम लोग धान नापते थे। जैसे हमारी दादियाँ होती थी वो इससे धान नापते थे। इससे हम लोग अपनी भाषा में पोइला बोलते हैं। तो चलिए यहाँ पे पहले Mayan को देखते हैं कि Mayan क्या कर रहा है। देखिए वो सारे रूम में इधर से उधर देख रहा है कि क्या क्या रखा गया है। और आप Mayan की हँसी देख सकते हो कि वो कितना अधिक खुश है यहाँ पे, क्योंकि इतना ठंडा मौसम था और उसे इतना फ्रीली खेलने के लिए यहाँ पे मिल रहा था, इसलिए वो बहुत ज़्यादा खुश था यहाँ पे। तो चलिए फिर हम लोग नीचे उतरते हैं और और यहाँ पे देखते हैं कि और क्या क्या है। यहाँ पे बहुत अच्छा गार्डन है तो हम लोग सोचते हैं कि गार्डन पहले घूम लिया जाए।
तितली।
तो चलिए बाहर से देखते हैं कि ये कैसा दिखता है। देखिए बाहर से कितनी अच्छी बालकनी दिख रही है। उधर से तो हमें परमिशन नहीं था बालकनी में आने का। तो बाहर से देखिए पूरा कितना अच्छे से लकड़ी से ही बनाया गया। एक लकड़ी का घर, सोचिए। मुझे तो ऐसे घर में रहने का बहुत ज़्यादा मन था क्योंकि यहाँ एसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ रही थी। अंदर में इतनी फ़ैन भी नहीं चल रहा था, लेकिन फिर भी इतना ठंड, इतना हल्का सा मतलब हल्का हल्का ठंड लग रहा था कि बहुत ही अच्छा लग रहा था यहाँ पे। और सारी सुख सुविधाएँ थी इस घर के अंदर में। और यहाँ पे देखिए ये बैकयार्ड है जहाँ पे चैन बैठा हुआ है और आराम से निश्चिंत होके वो देख रहा था कि कितना सुकून है यहाँ पे। और चारों तरफ़ देखिए कितना अच्छा ये फूल वगैरह लगे हुए हैं और ये अलग से यहाँ पे चेयर वगैरह लगे हुए थे तो जहाँ आके आराम से कोई रेस्ट कर सकते हैं। मुझे तो CHALET HOUSE देख के बहुत ही अच्छा लगा। आपसे भी उम्मीद करती हूँ कि आप भी jharkhand आए और यहाँ पे jharkhand की रानी नेतरहाट की प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद ले, जिससे कि आपको बहुत बहुत अधिक खुशी मिलेगी, क्योंकि यहाँ का मौसम बहुत ही अच्छा है। भीड़ भाड़ और पोल्यूशन से बहुत दूर एक अलग दुनिया में। तो आज का वीडियो मैं यहीं ख़त्म करती हूँ, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।